Hello everyone, I am Dipti. Welcome to Dipti Study Circle. Today we are going to solve question number one from exercise 2.4 class 7 chapter है fractions and decimals. ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर वन क्या है? क्वेश्चन नंबर वन क्या हमें इसमें सिक्स पार्ट गिवन है, ठीक है, उनके मैं उनके मैं आंसर्स निकाले हैं। तो सबसे पहले इसका फर्स्ट पार्ट देखते हैं। फर्स्ट पार्ट क्या है कि ट्वेल्व को डिवाइड करना है थ्री अपॉन फोर से, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखिए क्या करना है, ट्वेल्व को डिवाइड करना है, तो ट्वेल्व को मैं पहले ऐसे ही लिख लेते हैं। अब हम इस डिवाइड है इसकी जगह हम किसका सिंबल लगा देते हैं, मल्टीप्लाई का। जब हमने मल्टीप्लाई का सिंबल लगा दिया तो जो इसकी ये वाली वैल्यू होती है, दूसरी वाली वैल्यू जो डिवाइड के बाद की वैल्यू होती है, उसको क्या करते हैं हम, पलट देते हैं उस वैल्यू को। अभी यहाँ थ्री अपॉन फोर है तो ये क्या हो जाएगी, फोर अपॉन थ्री। जब हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई लगा दिया तो ये क्या हो जाएगी हमारी फोर अपॉन थ्री। तो यहाँ पे ये फोर अपॉन थ्री हो गई। तो आप यहाँ पे देखिए इसको क्या करें, हम थ्री से कट कर देते हैं, थ्री वन जा थ्री, ठीक है, थ्री फोर जा ट्वेल्व, यही होता है ना, थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, क्योंकि थ्री के टेबल में ट्वेल्व आता है। तो अब ऊपर देखिए न्यूमरेटर में क्या बचा, फोर इंटू फोर, डिनोमिनेटर में वन बचा, तो हमें उसको लिखने की जरूरत ही नहीं है, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई कर देते हैं, फोर फोर जा सिक्सटीन, तो इसका आंसर कितना आ गया, सिक्सटीन, ठीक है। इसी तरह देखते हैं इसका सेकेंड पार्ट। सेकेंड पार्ट क्या है कि फोर्टीन को हमें डिवाइड करना है फाइव अपॉन सिक्स से। तो देखिए कैसे करेंगे, फोर्टीन के तो ऐसे लिख लेते हैं, डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई का निशान लगाएंगे, सिंबल लगाएंगे, ठीक है। उसके बाद फाइव अपॉन सिक्स जो है उसका जस्ट अपोजिट कर देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, सिक्स अपॉन फाइव, यही हो जाएगा ना। तो अब देखिए अभी ये फाइव के टेबल में फोर्टीन भी नहीं आता है, ना ही सिक्स आता है, ठीक है। तो ये किसी से डिवाइड हो गई नहीं, तो हम क्या करते हैं, न्यूमरेटर न्यूमरेटर का मल्टीप्लाई कर देते हैं। न्यूमरेटर का फोर्टीन सिक्स का कितना होता है, एटी फोर, ठीक है, अपॉन फाइव है तो फाइव लिख दिया। अभी देखिए ये जो हमारी वैल्यू आई है, ठीक है, निकल के एटी फाइव अपॉन फोर, क्या ये प्रॉपर फ्रैक्शन में है? नहीं है, ये भी हमारी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में है ना। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन क्या होता है, जब हमारी न्यूमरेटर की वैल्यू ज़्यादा हो डिनोमिनेटर की वैल्यू कम हो तो हमारा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन होता है। तो है, तो इसको हम क्या करते हैं, पहले इसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर देते हैं। तो मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना होगा, हमें 84 को डिवाइड करना होगा फाइव से, ठीक है। तो क्या होता है, फाइव वन जा फाइव, एट में से फाइव किया कितना बचा, थ्री, यहाँ से हमने कितना लिया, फोर, ठीक है, फाइव सिक्स जा थर्टी, थर्टी फोर में से थर्टी गया कितना बचा, फोर। तो अब ये देखिए जो हमारा सिक्सटीन है ये तो हमारा होल नंबर आ गया, पूरा डिवाइड होके आया ना, तो ये होल नंबर हो गया। तो इसको हम कहाँ पे रखेंगे, सिक्सटीन को इस प्लेस पे। जो हमारा रिमाइंडर बचता है वो हमारा कहाँ पे जाता है, इस प्लेस पे जाता है ऊपर न्यूमरेटर की प्लेस पे। और जो हमारा डिनोमिनेटर होता है वो क्या होता है, जिससे हमने डिवाइड किया हुआ होता है। तो यहाँ पे हमने फाइव से डिवाइड किया हुआ है तो फाइव इसका डिनोमिनेटर हो गया, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आ गया, sixteen S four upon five. ये था इसका सेकेंड पार्ट। नाउ देखते हैं इसका थर्ड पार्ट।
तो देखिए थर्ड पार्ट क्या है, एट को डिवाइड करना है सेवन अपॉन थ्री से। तो देखिए एट डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई लगा देते हैं, इनकी वैल्यू को पलट देते हैं। यहाँ पे सेवन अपॉन थ्री है तो ये क्या हो जाएगा, थ्री अपॉन सेवन, ठीक है। अभी भी ये किसी से कोई डिवाइड नहीं होगा नंबर, तो इसका मल्टीप्लाई कर लेते हैं। एट थ्री जा कितना होता है, ट्वेंटी फोर अपॉन सेवन, ऐसे रख दिया, ठीक है। अभी भी ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में, तो इस इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को चेंज करके मिक्स फ्रैक्शन में रख देते हैं, ठीक है। तो ट्वेंटी फोर को डिवाइड कर देते हैं सेवन से, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी फोर में से ट्वेंटी वन का कितना बचा, थ्री। तो ये देखिए जो थ्री होल है वो हमारा इस प्लेस पे जाएगा, जो थ्री हमारा रिमाइंडर बचा है वो न्यूमरेटर की प्लेस पे जाएगा, प्लस ये जिससे हमने डिवाइड किया वो हमारा डिनोमिनेटर की प्लेस पे आएगा। तो इसका आंसर क्या हो गया, three S three upon seven, ठीक है। इसी तरह देखते हैं इसका फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट क्या है, देखिए फोर को डिवाइड करना है एट अपॉन थ्री से, तो फोर लिख देते हैं, डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई, एट अपॉन थ्री है तो ये क्या हो जाएगा, थ्री अपॉन एट, पलट जाएगा, ठीक है। फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, तो ये क्या बचा, थ्री अपॉन टू। अभी भी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है तो इसको मिक्स फ्रैक्शन में चेंज कर लेते हैं, तो थ्री को डिवाइड कर देते हैं टू से, टू वन जा टू, थ्री में से टू गया, कितना बचा, वन। तो इसका आंसर क्या आ गया, जो हमारा होल है यहाँ पे जो हमारा रिमाइंडर है न्यूमरेटर की प्लेस पे, जिससे हमने डिवाइड किया है वो हमारा डिनोमिनेटर की प्लेस पे। इसका आंसर आ गया one S one upon two, ठीक है। इसी तरह देखते हैं इसका फिफ्थ पार्ट। फिफ्थ पार्ट क्या है, थ्री को डिवाइड करना है two S one upon three से, ठीक है। तो इसको देखिए सबसे पहले थ्री को ऐसे रख देते हैं, यहाँ पे भी डिवाइड का भी सिंबल सब, ये जो देखिए हमारा मिक्स फ्रैक्शन में गिवन है तो इसको हम पहले फ्रैक्शन में चेंज कर लेते हैं, ठीक है। तो कैसे चेंज करेंगे, थ्री टू जा six plus one seven upon three, ठीक है। अब इसको सॉल्व करते हैं, थ्री को ऐसे रखते हैं, डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई, सेवन अपॉन थ्री है तो ये हो जाएगा थ्री अपॉन सेवन। अब क्या करते हैं, किसी से डिवाइड तो होगा नहीं, मल्टीप्लाई कर देते हैं, थ्री थ्री जा नाइन अपॉन सेवन, ठीक है। इस भी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को मिक्स फ्रैक्शन में चेंज कर लेते हैं, नाइन अपॉन सेवन, ना सेवन वन जा सेवन, कितना बचा टू, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन तो हमारा इस प्लेस पे आ जाएगा, ठीक है। और जो हमारा रिमाइंडर बचा है वो डिनोमिनेटर न्यूमरेटर की प्लेस पे जाएगा, जिससे हमने डिवाइड किया वो हमारा डिनोमिनेटर की प्लेस पे आएगा। तो इसका आंसर क्या हो गया, one S two upon seven, ठीक है। इसी तरह देखते हैं इसका सिक्स पार्ट। सिक्स पार्ट क्या है, फाइव को डिवाइड करना है three S four upon seven से, ये भी हमारा मिक्स फ्रैक्शन में है, तो इसको पहले हम प्रॉपर इम्प्रॉपर फ्रैक्शन जो भी उस चेंज होगा उसमें करते हैं। तो देखिए इम्प्रॉपर में ही आएगा, ऑब्वियस सी बात है। तो सेवन थ्री जा twenty one, twenty one plus twenty four twenty five upon seven, ठीक है, अब देखिए फाइव को ऐसे ही रखते हैं, डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई लगाया, वैल्यूज़ को रिवर्स कर दिया। यहाँ पे ट्वेंटी फाइव पॉइंट सेवन है तो ये क्या हो जाएगा seven upon twenty five, five one जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखिए सेवन ऊपर आ जाएगा, डिनोमिनेटर में क्या आ जाएगा फाइव। अभी भी इसको हम चेंज कर सकते हैं, सेवन को डिवाइड कर दीजिए फाइव से। ठीक है, तो फाइव वन जा फाइव, सेवन में से फाइव गया टू, अब तो ये डिवाइड होगा नहीं फर्दर, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा वन, तो हमारा होल नंबर यहाँ पे आ जाएगा, रिमाइंडर हमारा न्यूमरेटर के प्लेस पे जिससे हमने डिवाइड किया वो हमारा डिनोमिनेटर के प्लेस पे, तो इसका आंसर हो गया one S two upon five. ये था question number one exercise two point four का।